नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, नीट मामले को लेकर जो विवाद छिड़ा हुआ है वो विवाद ना तो थमने का नाम ले रहा है और ना ही रुकने का नाम ले रहा है। आपको बता दें कि अब इसके तार बिहार से भी जुड़ते जा रहे हैं और अब से कुछ देर पहले बिहार के डिप्टी सीएम विजय सिन्हा ने बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। आपको बता दें कि पीसी करके विजय सिन्हा ने कटघरे में लाकर खड़ा कर दिया है पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के PS प्रीतम को। तो आज हम इस वीडियो में विजय सिन्हा की इसी पीसी को डिकोड भी करेंगे। तो आज इस मुद्दे पर खरी खरी बातचीत करने के लिए हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट रवि उपाध्याय जी हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत जी।
जी, आपको भी शुक्रिया।
रवि जी, सबसे पहले तो हम चाहेंगे कि विजय सिन्हा ने आज बाज़ाब्ता एक पीसी की है और बहुत कुछ कहा है। हम चाहेंगे कि सबसे पहले तो आप उस पीसी को डिकोड कीजिए और हमें बताइए कि क्या कुछ मुख्य कहा है विजय सिन्हा।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि विजय सिन्हा ने स्पष्ट रूप से कहा है और दावा भी एक तरह से किया है कि जो तेजस्वी प्रसाद यादव के जो PS थे, आप्त सचिव थे प्रीतम, उन्होंने ही जो है सो मास्टरमाइंड सिकंदर यादवेंदु के लिए कप-, कमरा बुक कराया था।
हम्म, हम्म, हम्म।
ये एकदम स्पष्ट क्लियर है, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
जी, जी। ठीक है, ठीक है। हम्म,
कमरा बुक कराया था और उसके बाद जो है सो जिस तरह से जो एग्जाम था, एग्जाम से पहले वह कमरा अलॉटेड अलॉट हो गया था और जो मंत्री जी जो लिखा हुआ है वह भी कहा कि वह किसके लिए मंत्री जी लिखा गया था, वह मंत्री जी जो, अ, तेजस्वी यादव के लिए लिखा गया था।
हम्म, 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 तेजस्वी यादव के लिए मंत्री जी लिखा गया था, ये बातें कही हैं विजय सिन्हा।
ये विजय सिन्हा कहते हुए नजर आए प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो जिसकी चर्चा हम लोग बैठ के कर रहे हैं।
हम्म, जी। हम्म,
तो यह एकदम स्पष्ट है कि, कि प्रीतम का उसमें इन्वॉल्वमेंट है।
हम्म,
जो जितनी बात आपको विजय सिन्हा डिप्टी सीएम बिहार सरकार के कह रहे हैं वह उसमें दिखाई पड़ रहा है।
हम्म,
और देखिए, मैं कोई आज पहली बार नहीं कहा विजय सिन्हा ने, कल भी उन्होंने ये बात कही थी और आज उन्होंने बाज़ाब्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात को कही कि कैसे कैसे और सिलसिलेवार ढंग से उन्होंने बात कही है कि कैसे बुक हुआ, म, किसने फोन किया, कौन कर्मचारी था, कर्मचारी जो है सो म, को फोन किया गया।
जी। हम्म, हम्म, जी, जी, जी। हम्म,
तो यह सब बात स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ रही है कि कौन है अनुराग यादव, कौन है अभ्यर्थी को प्रश्न, तो यह सब, सब बात सिलसिलेवार ढंग से उन्होंने विजय सिन्हा ने बात बताई है।
हम्म, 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 जी, जी, जी। हम्म, हम्म, तो जी।
जी, अब, अब जो बता रहे हैं कि 1 मई को तेजस्वी के PS, जो विजय सिन्हा ने कहा, जो आप सचिव हैं प्रीतम ने, अ, RCD, RCD के वह कर्मचारी भी हैं, जो प्रदीप हैं, प्रदीप ही कर्मचारी हैं, उन्हीं के माध्यम से कमरा का अलॉटमेंट, कमरा का यह सब जो खेल हुआ।
हम्म, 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 जी। हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म। हम्म।
एवं और एक बार
हम्म। प्रीतम ने कॉल किया प्रदीप को एक तारीख।
प्रदीप को, जो RCD रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट का जो कर्मचारी है, उसको कॉल करके बजाप्ता मोबाइल नंबर और समय भी बताया कि इतने बजे फलना फलना मोबाइल नंबर से ये ये कॉल किया गया और यह सब बात वो सब बता रहे हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
वो हर बात को वो डिकोड कर रहे हैं कि ऐसे ऐसे हुआ और इतने बज के इतने समय पर इस नंबर से आया कॉल, फिर इस नंबर से आया, पहली बार जो है सो नहीं हुआ तो फिर दोबारा कॉल किया गया और यह सब स्पष्टता के साथ।
हम्म। जी। हम्म। हम्म, हम्म।
और देखिए इतना ही नहीं, और वो कर्मचारी एनएचआई का गेस्ट हाउस है जो एयरपोर्ट के सामने है, उसी में वह कमरा आरक्षित था, उसी में जो है सो सब लोग जाकर के रुके थे और उनको क्वेश्चन, प्रश्न पत्र और आंसर शीट्स के साथ में उनको रटवाया गया।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
यह सब बात पूरे क्लियरिटी के साथ विजय सिन्हा ने कहा है।
हम्म। जी।
और वो आ, यह भी बात उन्होंने कही कि Pritam Kumar के करीबी रिश्तेदार हैं सिकंदर यादवेंदु।
हम्म, हम्म, हम्म।
यह बात भी उन्होंने कहा कि उनके करीबी रिश्तेदार हैं और वही नहीं, अनुराग यादव जो पकड़ा है वो सिकंदर के यादवेंदु के रिश्तेदार हैं।
जी। हम्म, वो सिकंदर के रिश्तेदार हैं। जी, जी, जी।
तो यह कनेक्शन को भी उन्होंने एस्टेब्लिश किया है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो यह एक बड़ी बात दिखाई पड़ रही है, आज उनकी पीसी में यह बात छन करके आई है।
बड़ी बात दिखाई पड़ रही। जी। तो ठीक है, जैसा कि अभी आपने भी कहा कि कई बड़ी-बड़ी बातें कही हैं, कई बड़े चौंका देने वाले खुलासे भी किए हैं विजय सिन्हा ने। हम आपसे जानना चाहते हैं रवि जी, जो भी दावा कर रहे हैं विजय सिन्हा, क्या लगता है उस दावे में दम है? क्या उन तथ्यों में दम है? क्या तेजस्वी यादव की मुश्किलें अब बढ़ती हुई नजर आ रही हैं और क्या इस मामले में अब फंसते हुए नजर आ रहे हैं तेजस्वी यादव के PS प्रीतम?
देखिए, निश्चित रूप से जितनी बात एस्टेब्लिश वो कर रहे हैं विजय सिन्हा, उससे तो निश्चित रूप से वह परेशानी का सबब बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है प्रीतम के लिए।
हम्म, जी। प्रीतम के लिए और तेजस्वी यादव।
बिल्कुल, जब प्रीतम का इन्वॉल्वमेंट होगा तो वह कि, वो किसके शह पर कैसे होगा, यह सब भी किसके PS हैं, यह सब बात तो एकदम स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ रहा है।
जी। हम्म। और किसके PS हैं? जी। हम्म, हम्म।
और देखिए, विजय सिन्हा ने इसकी जांच भी कराई है विभाग में।
हम्म।
विभाग में जांच कराने के बाद तीन कर्मचारियों को निलंबित भी कर दिया गया है।
बिल्कुल, बिल्कुल, हम उस पर भी आएंगे, लेकिन उन्होंने कुछ और खुलासा किया है सिकंदर को लेकर भी।
तो देखिए, सिकंदर जो है सो दानापुर का रहने वाला है।
ठीक है।
दानापुर में वह जो है सो नगर आवास विभाग में वह पदस्थापित था।
हम्म। हम्म।
तो यह बात भी, और जो समस्तीपुर का रहने वाला है, तो यह कहीं ना कहीं सिकंदर का इन्वॉल्वमेंट है उसमें।
जी। हम्म।
और वो मास्टरमाइंड कौन है? अमित आनंद है।
अमित आनंद, जी, जी।
ये तो मास्टरमाइंड अमित आनंद को गिरफ्तार कर लिया गया है।
हम्म, हम्म, हम्म।
भले उसकी माँ जो है सो जो जानकारी छन करके आ रही है वह जेडीयू के संभवतः उपा जिला उपाध्यक्ष है, तो यह बात अलग विषय है, वह अलग विषय है।
जिला उपाध्यक्ष, जी, जी। हम्म।
लेकिन किसी का उपाध्यक्ष हो, कोई भी हो, लेकिन यह मास्टरमाइंड अमित आनंद है, इस बात को उसने कबूल भी कबूला भी है कि हाँ हमने क्वेश्चन लीक किया था और बदले में जो है सो राशि की बात हुई तीस, तीस से बत्तीस लाख रुपए।
हम्म। कबूला भी, जी। हम्म।
यह सब तमाम तरह की बात छन करके आ रही है। और यह कोई देखिए सिकंदर जो है सो वह जूनियर इंजीनियर ने उसके पास चार अभ्यर्थी को भेजा था, चार पहले भेजा था।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद भी परीक्षा से पूर्व प्रश्न पत्र और उत्तर जो है सो जो आंसर शीट होता है उसको दिखवा करके वही रटवाया गया था एनएचआई के गेस्ट हाउस में, जो एयरपोर्ट के सामने जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं बार बार, तो उसमें ही रटवाया गया था।
हम्म हम्म जी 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 हम्म
और अब जो है सो ईओयू इस मामले की जांच कर रही है, आर्थिक अपराध इकाई, और तो वो उस पर
जांच कर रहा है, हाँ जी। विजय सिन्हा सबूत दिखा रहे हैं, जी
सबूत दिखा रहे हैं। तो यह निश्चित रूप से यह मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है। ईओयू जांच कर रही है आर्थिक अपराध इकाई, तो आर्थिक अपराध इकाई को एक्सपर्टीज है इसके लिए, तो वह एक्सपर्टीज है तो वह निश्चित रूप से वह तह तक गई है और तह तक जांच, जांच हो रही है इस मामले की।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल जी हम्म
और इसके लिए
कईयों की गिरफ्तारी भी हुई है, लेकिन हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आज जब पीसी की है विजय सिन्हा ने तो लालू प्रसाद यादव का भी जिक्र किया है।
हाँ, ये, ये, ये लोग जो सिकंदर की बात कर रहे हैं, ये लोग बोल रहे हैं कि सिकंदर जो है सो लालू यादव जब रांची में थे तो वो उनकी सेवा भी किया करता था।
जी। हम्म। सिकंदर लालू प्रसाद यादव की सेवा भी किया करता था और यहाँ तक कह दिया है कि तमाम व्यवस्था करता था।
जो वही विजय सिन्हा का दावा यही है।
जी, ये दावा है।
विजय सिन्हा जो उप मुख्यमंत्री हैं बिहार के, उनका दावा यही है।
हाँ। जी जी जी।
अब इस दावे में कितना दम है यह तो जांच का विषय है, और यह जब जांच होगा तब कड़ी से कड़ी जुड़ेगी और तब जो है सो डॉट से डॉट जुड़, जुड़ता हुआ नजर आएगा।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी यह दावा किया जा रहा है विजय सिन्हा।
तो क्या ये दावा तेजस्वी यादव को टेंशन दे देगा?
देखिए निश्चित रूप से
क्या आप बुरी तरह से फंस गए हैं तेजस्वी के PS प्रीतम?
देखिए प्रीतम का इन्वॉल्वमेंट तो दिखाई पड़ रहा है प्रथम दृष्टिया, प्रथम दृष्टिया जो है वह दिखाई पड़ रहा है।
हम्म।
जितनी बात विजय सिन्हा कह रहे हैं तो वह, और उसमें जांच भी किया गया, जांच में तीन कर्मचारियों को यह भी किया गया, उस पर कार्रवाई की गई, फाइल संचिका सब कुछ देखा जा रहा है।
जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म
और यह भी नहीं, वह विजय सिन्हा तो कह रहे हैं एक साल के दरमियान में कितने लोग वहां एनएचआई के गेस्ट हाउस में रुके हैं, इसकी भी जांच होगी।
हम्म। मतलब आप ये कह रहे हैं कि अब विजय सिन्हा भी एक्शन मोड में आ गए हैं और बाजाबता जो है अब वो एक्शन भी ले रहे हैं और अब तो आप कह रहे हैं कार्रवाई भी हो रही है। क्या कुछ कहा है विजय सिन्हा ने, किस पर एक्शन लिया गया है?
देखिए विजय सिन्हा, देखिए जो आरसीडी रोड जो कर्मचारी थे सड़क निर्माण के, रो, रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट के, उन पर तीन पर कार्रवाई की गई है।
जी। हम्म। तीन लोगों पर कार्रवाई की है विजय सिन्हा ने, स्पष्टीकरण भी मांग लिया, निलंबित भी कर दिया।
कार्रवाई, विभागीय कार्रवाई, हाँ विजय सिन्हा ने, और निलंबित, हाँ स्पष्टीकरण भी मांगा, हाँ निलंबित भी किया है।
जी।
तो यह सब तो कार्रवाई हो रही है। देखिए ईओयू जो इस मामले के हम शुरू से कर रहे थे समरीन आपको, जो जांच कर रही है उसमें साठ से अधिक लोगों से पूछताछ की है, और ये नंबर एक मामला।
हम्म हम्म जी।
दूसरा, इसमें तेरह लोग गिरफ्तार किए गए हैं, मास्टरमाइंड भी है इनमें।
तेरह हम्म
तो यह सब बात जो धीरे-धीरे जो दिखाई पड़ रही है, कहीं ना कहीं वह एस्टेब्लिश करता हुआ दिखाई पड़ रहा है कि यह जो ये मामला क्या है?
हम्म
यह मामला है प्रश्न पत्र लीक का मामला है, यह कोई और मामला नहीं है, यह यह लीक हुआ है, इसी का मामला है और यही एस्टेब्लिश होता हुआ दिखाई पड़ रहा है कि इतनी बड़ी परीक्षा हुई और इसके बाद से यह प्रश्न पत्र लीक कैसे हुआ, यह बड़ी बात है।
लीक का मामला है जी। हम्म हम्म हम्म। लीक कैसे हो गया? हम्म
और देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कह लीजिए एजुकेशन डिपार्टमेंट मैंने मंत्रालय, वह भी इसको मानने के लिए शुरू में आप देखिए तैयार नहीं था, वो सेंट्रल मिनिस्टर का बयान भी आया था।
हम्म हम्म। तैयार नहीं था नहीं था जी।
तो यह इस तरह से यह यह बहुत बड़ा ये कहीं ना कहीं यह एक षड्यंत्र और इस तरह से होता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
हम्म
देखिए, लेकिन एक बात तो आप देखिएगा कि हमेशा से ही कभी न कभी आपको देखिएगा प्रश्न पत्र लीक होता रहा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
यह कोई पहली बार कोई इतनी बड़ी माने बड़ा मामला आपको नहीं ये कांड नहीं हुआ, यह हमेशा से होता रहा है।
हम्म। पहली बार ये कांड नहीं हुआ है। जी। हम्म।
हाँ ठीक है, यह पकड़ में आया, यह गिरफ्त में आया कि कौन गैंग कर रहा है, कौन सॉल्वर गैंग है, क्या है, कैसे है, तो लेकिन यह तो होता रहा है।
हम्म। होता रहा है जी।
इसीलिए जो है यह शर्मनाक बात है और कहीं ना कहीं बिहार में ही इसका जो है सो इसका कनेक्शन तार जुड़ रहा है, तो यह और भी कहीं ना कहीं।
शर्मनाक बात। हम्म हम्म। हम्म इसका तार जुड़ रहा है। जी।
और देखिए बिहार सरकार जो है सो अभी जो मानसून सत्र होगा उसमें इस पर वो कड़ा जो है सो नियम लाने के लिए वो है, नीतीश कुमार इस पर बहुत ही सख्त है इस पर, और नीतीश कुमार ने कह रखा है कि अब इस पर जो है सो इसका पनिशमेंट ऐसा होगा कि जो जैसे बड़े-बड़े अपराधियों को किया जाता है, इस तरह से जो संभाव जो दिखाई पड़ रही है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी। मतलब आप कह रहे हैं कि अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी हस्तक्षेप करेंगे, एक्शन लेंगे, बख्शा नहीं जाएगा।
देखिए देखिए निश्चित रूप से ये जो कड़ा कानून बनाने की बात हो रही है, तो कड़ा कानून, सख्त कानून जब बनेगा तो उसमें इस तरह से जो भी अगर यदि झोल झाल करेंगे, इस तरह से जो भी जो बदनामी होगी बिहार के मत्थे, तो वह जो है सो उसके लिए तो कड़े प्रावधान की जरूरत है।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो हमको लगता है कि जैसा मानसून सत्र की बात हो रही है, मानसून सत्र में इस तरह का यह प्रावधान आएगा और इसको जिससे ये बिहार में फिर आप
हम्म। हम्म। अब तो विजय सिन्हा ने भी कह दिया है कि मामला हमने मुख्यमंत्री तक पहुंचा दिया है।
निश्चित रूप से देखिए यह तो सदन के नेता हैं, मुख्यमंत्री हैं, तो उनकी नॉलेज में तो यह बात आनी ही आनी है।
जी। हम्म।
तो ऐसे में निश्चित रूप से विजय सिन्हा एक जिम्मेवार पद पर हैं, डिप्टी सीएम है, तो वो निश्चित रूप से मुख्यमंत्री को यह अवगत करा दिया होगा, क्योंकि इतना मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, जो जांच हो रहा है, ईओयू जांच कर रही है, तमाम मंत्री जी का नाम आया है और विजय सिन्हा तो स्पष्ट कर रहे हैं मंत्री जी किसके लिए लिखा गया, सब लोग समझ रहा है।
हम्म। जी जी। हम्म। मंत्री जी का नाम आया है। जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो यह कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन मंत्री कौन था, यह इस तरह से जो लिखा गया है कि मंत्री के नाम से वह कमरा आरक्षित है, तो यही तो बात है।
कौन? हम्म। हम्म हम्म।
और यही बात वो कहते भी नजर आ रहे हैं कि प्रीतम का फोन आना, यह कॉल डिटेल्स निकालना, कॉल डिटेल्स भी उन्होंने निकलवाया है, तो यह सब बात दिखाई पड़ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे रवि जी कि देखिए लगातार जो है तेजस्वी यादव के PS का नाम इस मामले में घसीटा जा रहा है और जिस तरह से अब तो सबूत भी दिखा रहे हैं विजय सिन्हा, देखिए राजद की भी प्रतिक्रिया सामने आई है। राजद ने भी बाज़ाब्ता ट्वीट करके देखिए तमाम तरह की तस्वीरें लगा दी हैं और बहुत कुछ कह रहे हैं। क्या कुछ कहा है ट्वीट के जरिए राजद ने?
देखिए राजद तो राजद भी सबूत दिखा रहा है, वह भी कह रहा है कि जो जिसकी चर्चा हो रही है मास्टरमाइंड की, कि वह जो है सो जिसकी बात कही जा रही है अमित आनंद, की, तो वह उसकी माता के बारे में कि उसकी मदर जो है सो जेडीयू के उपाध्यक्ष हैं, यह कहा जा रहा है।
राजद भी सबूत दिखा रहा है। जी। हम्म। अमित आनंद। जी। बिल्कुल। भाजपा नेताओं के साथ तस्वीर दिखा रहे हैं।
हाँ, भाजपा नेताओं के साथ तस्वीर दिखाया जा रहा है कि इन, इन जो है सो इनकी अमित आनंद का की तस्वीर है भाजपा नेताओं के साथ में, या फिर आ, आ, उनकी माता जो है सो वह उपाध्यक्ष हैं जेडीयू के।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो यह सब चीज़ एस्टेब्लिश करने की प्रयास की जा रही है।
जेडीयू की, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो यह तो एक अलग विषय हो गया यह, लेकिन अभी जो जो इतनी बड़ी दाग जो जो इतनी बड़ी परीक्षा को लेकर के है, देश भर के स्तर पर हाय तौबा मचा हुआ है, छात्रों के बीच में एक आक्रोश है कि वो, तो यह कहीं ना कहीं आपको यह बात भी समझनी पड़ेगी कि बिहार पर एक बड़ा सा दाग धब्बा लगता हुआ दिखाई पड़ रहा है, जो कि देखिए कोई भी काम हो बिहार में कनेक्शन जरूर जुड़ जाता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 जी। हम्म।
यह अच्छा तो अच्छी बात तो नहीं दिखाई नहीं, ये अच्छी बात भी नहीं है, संकेत की तो बात दूर रहे, अच्छी बात भी नहीं है कि कोई भी घटना देश में कहीं हो और बिहार का कनेक्शन उससे जुड़ जाए।
अच्छा संकेत नहीं है। हम्म। हम्म।
तो यह बिहार की छवि, बिहार की धूमिल होती है इससे। यह तो यह गलत मैसेज भी जाता है कि देखिए कहीं कुछ नहीं हुआ देश में और बिहार में क्वेश्चन जो है सो लीक हो गया।
बिल्कुल, हम्म। हम्म, हम्म। बिहार। जी।
तो यह एक बड़ी बात है।
हम्म। चलिए एक आखिरी सवाल है रवि जी मेरा आपसे, जिस तरह से आज विजय सिन्हा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, देखिए उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि तेजस्वी अब इन सवालों का जवाब दे दे। क्या लगता है आपको अब तेजस्वी यादव सामने आएंगे? क्या तेजस्वी यादव खुलकर बात करेंगे?
देखिए निश्चित रूप से विजय सिन्हा जब कह रहे हैं तो ऐसे में एक एक पक्ष तो ये हो गया, विजय सिन्हा अपना पक्ष कर रहे हैं, सरकार की बात कह रहे हैं या वो जांच कर रहे हैं तो वो कह रहे हैं कर हाँ देखिए वो तो अलग विषय है, वो पॉलिटिकल इशू हो जा रहा है, लेकिन हमको नहीं लगता है कि इसमें अभी जो प्रीतम की बात आ रही है, प्रीतम कौन है क्या है, या निश्चित रूप से मैं इनके तरफ से भी पक्ष आना चाहिए।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। विजय सिन्हा ने तो चैलेंज दे दिया ना तेजस्वी को। जी। हम्म। हम्म।
देखिए समाज में या मीडिया में उनका पक्ष भी आना चाहिए, तभी जो है सो दूध का दूध पानी का पानी हो सकेगा।
हम्म, हम्म। आना चाहिए। जो भी कमोशन है वो कमोशन जो है दूर हो सकेगा।
बिल्कुल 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 वही हम कह रहे हैं कि इतनी बड़ी बात है तो यह प्रतिपक्ष के नेता भी हैं वो, या उनकी तरफ से पार्टी के प्रवक्ता ही कोई अधिकृत बयान इस टाइप से।
जी। हम्म। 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 नहीं, राजद ने तो कह दिया है कि बयान वापस लें विजय सिन्हा।
हाँ ठीक है, तो वो देखिए, वो तो देखिए ये बयान की बात नहीं है, यह जो प्रीतम की बात हो रही है तो यह कौन है, कैसे है, क्या है, तो वह निश्चित रूप से कहीं ना कहीं उनके तरफ से भी इस पर प्रतिक्रिया आनी चाहिए, निश्चित रूप से।
जी। हम्म। हम्म। प्रतिक्रिया आनी चाहिए। चलिए, चलिए अब देखना होगा कि आगे आगे क्या कुछ होता है, लेकिन हम लोगों ने आपके लिए इस पीसी को डिकोड करने की कोशिश की है और आपको बताया है कि क्या कुछ मुख्य कहा है विजय सिन्हा ने, कौन से बड़े-बड़े इशारे कर दिए हैं ये भी आपको बताया है, और ये भी बताया है कि राजद ने इन आरोपों पर क्या कुछ कहा है। तो फिर ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा live cities. बहुत शुक्रिया।